सभी खाने को टेस्टी बनाने के लिए आज मैं आपके सामने चार रेसिपी बताने वाली हूँ और रुके रुके चारों रेसिपी बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से आज मैं बनाई हूँ। इसमें क्या है, नींबू के छिलके की एक मेन रेसिपी है, जिसे नींबू के छिलके हमेशा फेंक देते हैं ना, बस उसी की रेसिपी आज मैं बताने वाली हूँ, उसकी भी रेसिपी। और कुछ शाम के पकौड़े बनेंगे और केले से पनीर, जी हाँ दोस्तों, केले से आज मैं पनीर भी बनाने वाली हूँ। और अगर आपके पास कम समय है तो आज मैं शॉर्ट तरीके से मसाले वाले चावल की भी रेसिपी बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये नींबू वाली, ये देखिए जो नींबू है, नींबू के जो टुकड़े होते हैं, छिलके होते हैं, रस हमेशा निकाल लेते हैं और नींबू के जो छिलके हैं हमेशा बच जाते हैं। तो उसका आज मैं बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल ही यमी सा बहुत ही स्पेशल रेसिपी बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू देखिए इस वीडियो को पूरा। इसके मैंने क्या किए थे, अचार मिर्ची के कुछ दिन पहले बनाए थे, तो इसके जो नींबू है, नींबू का रस मैंने अच्छी तरह से निकाल लिए थे और जो नींबू के छिलके हैं इसी तरह पड़े रह गए थे। तो मैं इसका बहुत ही बेहतरीन उपयोग करने वाली हूँ और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और चटपटा लगती है। तो सबसे पहले आपको एक कढ़ाई लेनी है और कढ़ाई को बहुत ही अच्छी तरह से गर्म करने के बाद मैंने डाल दिया इसमें सरसों तेल। सरसों तेल में इस रेसिपी को बनाएंगे ना तो काफ़ी टेस्टी लगेगी। और जैसे ही सरसों तेल गर्म हो जाए फिर आपको सभी नींबू के टुकड़े को डाल देना है और लगातार नींबू को अच्छी तरह से भूनते रहना है। एक करची लेनी है और करची से अलट पलट के इसे अच्छी तरह से बिल्कुल ही लाल करके क्रिस्पी कर लेना है। बहुत ही टेस्टी लगती है, जितना इसको क्रिस्पी करेंगे ना उतनी ये रेसिपी लाजवाब लगती है और मुंह का टेस्ट बिल्कुल ही यमी सा हो जाने वाला है। ये देखिए नींबू के छिलके हमेशा क्या करते हैं हम लोग, हमेशा फेंक देते हैं। एक मैंने नींबू के अचार की भी रेसिपी डाल रखी है, अगर नहीं देखी है तो नींबू के छिलके की अचार की भी रेसिपी मेरी पुरानी वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं। आराम से वो साल भर आपके अचार चल जाएंगे। और ये देखिए इसी तरह मैं नींबू को अलट पलट के अच्छी तरह से, बहुत ही अच्छी तरह से तल लूँगी घुमा फिरा के। और जैसे जैसे इसे तलेंगे ना वो अच्छी तरह से नींबू क्या हो जाएगी, फूल के थोड़ी सी साइज में दुगनी हो जाएगी। और जैसे जैसे भुनने हो गए, भुना जाएंगे अच्छी तरह से, लाल हो जाएंगे, तो समझ लीजिए ये अच्छी तरह से थोड़ी सी सिकुड़ भी जाएगी और अच्छा सा फ्लेवर भी महकने लगेगा। एक्स्ट्रा तेल है, ये देखिए मैंने ज़्यादा तेल डाल दिए थे तो मैंने थोड़ा सा तेल निकाल लिया क्योंकि नींबू को भी भूनना जरूरी था। फिर मैंने डाला है एक चम्मच सौंफ और आधा चम्मच अजवाइन, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। फिर मैंने डाला है थोड़ा सा कलौंजी, बहुत ही कम मैंने कलौंजी की मात्रा ली है। और उसके बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक, उसके बाद हल्दी पाउडर और जो घर में मेन मसाले होते हैं ना बस वही डालना है। देखिए मैंने डाला है धनिया पाउडर दो चम्मच, आप छोटे चम्मच से ले रहे हैं तो एक चम्मच ले सकते हैं और ये मेरा बहुत ही ज़्यादा छोटे चम्मच है तो मैंने दो चम्मच लिया है। जीरा पाउडर लिया है, मिर्ची पाउडर लिया है, मिर्ची पाउडर भी मैंने लगभग दो से तीन चम्मच लिए हैं। और सभी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिला देना है। जीरा पाउडर लेना है, धनिया पाउडर लेना है और मिर्ची पाउडर लेना है। मिर्ची पाउडर की मात्रा थोड़ी सी आप बढ़ा भी सकते हैं, अगर आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग अगर लगे तो हल्का सा बढ़ा भी सकते हैं। बिल्कुल चटपटा और स्पाइसी सा ये आपका जो रेसिपी है वो तैयार हो जाएगी। और इसे टेस्ट बढ़ाने के लिए आप चाहे तो इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। गुड़ है तो गुड़ ज़रूर डालें हल्का सा, और नहीं है तो आप चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गुड़ से सौंधापन थोड़ा सा ज़्यादा आता है। और ये एक साल अगर चलाना है तो आप गुड़ डाल सकते हैं, एक साल के लिए गुड़ perfect है, और नहीं है तो आप चीनी डाल दीजिए। चीनी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं मीठा के अनुसार। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से चीनी को डाल दिया है और चीनी बहुत ही अच्छी तरह से कोट हो चुकी है नींबू में।
जितने भी है अच्छी तरह से कोट हो चुकी है। बस अब आपकी रेसिपी तैयार हो चुकी है। बिल्कुल ही कम मेहनत में इसे रेसिपी को बना लिया है मैंने और गैस की फ्लेम बिल्कुल ही बंद कर दी है। अब इसे जब भी आपको भूख लगे या फिर मुंह अच्छा सा ना लगे या फिर आपको एसिडिटी ढकार हो तो आप एक नींबू के स्लाइस ले और आराम से इसे चूस सकते हैं। बहुत ही रिफ्रेशिंग लगेगा और मुंह का जो टेस्ट है बिल्कुल ही औसम हो जाएगा। तो I hope ये नींबू वाली रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं डाल रही हूँ इसमें नींबू के रस। ये देखिए एक से दो नींबू लिए हैं मैंने और उसको अच्छी तरह से निचोड़ के इसे डाल दिए हैं। और आप चाहे तो इसे साल भर भी स्टोर कर सकते हैं। चीनी को थोड़े से अच्छी तरह से आपको डालना पड़ेगा या फिर गुड़ से भी बना सकते हैं। I hope ये रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अब चलिए शॉर्टकट वाली रेसिपी देख लेते हैं। गर्मी का जैसे ही सीजन आता है तो हम लोग क्या करते हैं, kitchen में जाने का मन बिल्कुल भी नहीं करता है या फिर कहीं से घूम के आए और शॉर्टकट में कुछ बनाने का मन करता है तो भी बहुत ही लंबा समय लग ही जाता है। अगर रोटी सब्जी बनाएंगे ना तो भी एक घंटे का समय लग ही जाता है। लेकिन आज मैं आपको सिर्फ 20 मिनट में ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाने के लिए बताऊंगी। तो इसको बनाने के लिए मैं यूज करने वाली हूँ प्रेशर कुकर का। प्रेशर कुकर में इसका काम बहुत ही आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको तेल ले लेने, जो भी तेल में आप खाना पसंद करते हैं आप ले सकते हैं। तो मैंने लिए हैं सरसों के तेल और थोड़ा सा डाला उसमें जीरा और तेज़पत्ता। अच्छी तरह से पकने के बाद आपको डाल देने हैं प्याज। ये देखिए बड़े साइज की मैंने प्याज कट कर ली थी और उसके बाद आपके पास जो भी सब्जियां हैं ना kitchen में आराम से छोटे छोटे टुकड़े में काटे और डाल सकते हैं। फिलहाल मेरे पास थी गोभी तो मैंने गोभी डाल दिया। आपके पास अगर बीन्स है, पत्ता गोभी है या फिर कोई भी सीजनली सब्जी है जो आपको खाना पसंद है तो आप उसे डाल सकते हैं। और नहीं है कुछ तो आप सिंपल आलू से भी बना सकते हैं। तो ये देखिए आलू को भी मैंने छील के अच्छी तरह से ले लिया है और दो तीन हरी मिर्च डाले हैं। और सोया बीन्स है, अगर आपके पास सोया चंक्स है तो आराम से इसे आपको थोड़ी देर पानी में भिगो के रख देना है और आराम से उसका भी इस्तेमाल कर लेना है। तो ये देखिए सोयाबीन को भी मैंने अच्छी तरह से डाल दिया है और दोनों तीनों सब्जियों को अच्छी तरह से आपको भून लेना है। भूनने का समय तीन से चार मिनट होगा, ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और तीन से चार मिनट भूनने के बाद अब चलिए इसके मसाले बना लेते हैं जो बिरयानी से बिल्कुल भी कम नहीं लगने वाली है। तो मसाले बनाने के लिए लगभग मैंने लिए हैं पचास ग्राम दही। ये देखिए पचास ग्राम मेरे पास दही है और ये खाना है चार से पाँच लोगों के लिए मैंने बनाया है। और इसमें मैंने डाल दिया है जीरा पाउडर। ये देखिए दो चम्मच मैंने जीरा पाउडर डाला है, आधा चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला है, मिर्ची भी डाला है एक चम्मच और दो चम्मच मैंने डाला है धनिया का पाउडर। और उसके बाद आपको डालना है हल्दी का पाउडर। अपने मसाला आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और मेन मसाला है इसमें चिकन मसाला। चिकन मसाला आपको डालना ज़रूरी है ताकि इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आए। तो दो चम्मच मैंने डाल दिया है। अगर आपके पास चिकन मसाला नहीं है, पाव भाजी का मसाला है तो उसे भी आप डाल सकते हैं और नहीं है तो गरम मसाला या फिर बिरयानी मसाला भी डाल सकते हैं। और सभी मसाले को अच्छी तरह से दही में मिक्स कर लेना पड़ेगा। दही में मिक्स करने के दो फायदे हैं। इससे क्या हो जाएगी, दही जो है हमारी बिल्कुल भी नहीं फटेगी और मसाले के साथ ये बहुत ही अच्छी तरह से तैयार भी हो जाएगी। और सब्जियां भी उधर अच्छी तरह से हमारी तैयार हो चुकी है और मसाले भी हमारे परफेक्टली तैयार हो चुके हैं। बिरयानी सा टेस्ट डालने के लिए मैं डाल रही हूँ इसमें पुदीना के पत्ते। ये देखिए थोड़े से आपके अगर पास पुदीना के पत्ते हैं तो आप पुदीना के पत्ते डालिए, इससे इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है और है तो आप ज़रूर डाल सकते हैं। चटनी वगैरह के लिए जब भी लाते हैं ना तो सुखा के रख लिया कीजिए। 3 से 4 मिनट आपको सब्जियों को भूनना है, बस ये तैयार हो जाएंगे। उसके बाद आपको डाल देने हैं मसाले। मसाले इस दही में मिला के डालेंगे ना तो दही एक भी नहीं फटेगी और स्वाद अनुसार आपको नमक डालना है। नमक आप चाहे तो बाद में भी डाल सकते हैं, जब चावल डालेंगे अगर मात्रा में आपको दिक्कत होती है तो बाद में डाल लिया कीजिए। और सब्जियों का लुक देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है, इसमें कोटिंग होके दही वाले मसाले में। तो अब क्या कर लेने हैं, अब लेने हैं आपको चावल। तो मैंने लिए हैं बासमती चावल। अगर सिंपल वाले अरवा चावल है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बस आपको पहले ही धो के रख लेना है। बासमती चावल ले या फिर अरवा चावल ले, सबसे पहले इसे धो के आपको थोड़ी देर छोड़ देना है, अच्छी तरह से भीगे हुए होंगे। इधर सब्जियों को कट कर ले, 10 मिनट काफ़ी होगा। और अच्छी तरह से ये देखिए 2 मिनट भूनने के बाद जिस कटोरी से मैंने चावल लिए हैं बस वही कटोरी से मैं अब डालने वाली हूँ पानी। तो एक कटोरी मेरे पास चावल थे तो 2 कटोरी मैंने पानी को ऐड कर दिया है। अभी एक कटोरी किया है, अब ये देखिए दूसरा कटोरी मेरा जा रहा है। अब फिर मेरे पास धनिया पत्ती थी तो मैंने थोड़े से धनिया पत्ती डाल दिए। चावल को खिला खिला बनाने के लिए अब मैं कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ जिससे इसका लुक काफ़ी अच्छा आएगा और टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये देखिए सभी मसाले को पहले मैंने मिला लिया है, उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें ये देखिए बटर। बटर आपको लगभग 1 चम्मच लेना है। अगर बटर नहीं है तो आप 1 चम्मच घी भी डाल सकते हैं। और इसे और चावल को खिला खिला बनाने के लिए मैं डाल रही हूँ इसमें नींबू का रस। एक नींबू का रस आपको अच्छी तरह से डाल देना है और इसे 7 से 8 मिनट अच्छी तरह से कुक करना है। एक सीटी आने नहीं देना है, उससे पहले ही आपको उतार लेना है, या कहे तो फिर 8 मिनट काफ़ी हो जाएंगे। और 8 मिनट के बाद ये देखिए चावल का लुक बहुत ही खिला खिला हमारा चावल बनके तैयार हो चुका है। अब इसे आप गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। ये देखिए ऊपर के ये कितने खिले खिले दाने हैं। अब मैं अंदर का पोर्शन दिखाती हूँ। अंदर वाले जो चावल होते हैं कुकर में कई बार क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, तो अब मैं वो भी आप दिखाने वाली हूँ। ये देखिए अंदर के भी कोटिंग बहुत ही अच्छी है, एक भी दाना हमारा चिपका नहीं है, आप देख सकते हैं। I hope ये मेरी चावल वाली रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर अभी भी आई है तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरह की वीडियो देखने के लिए। और अगर ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो एक छोटा सा लाइक आप जरूर कर दें। और तो कम समय में बनने वाली ये चावल की रेसिपी आपको कैसी लगी ये हमें आप ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आता है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से एक नई वाली रेसिपी देख लीजिए, वो भी काफ़ी टेस्टी होने वाली है। और अगर आप केले के सब्जी पसंद नहीं करते, सिंपल वाली या फिर केले की सब्जी खा खा के बोर हो चुके हैं, तो इसे मैंने बनाया है बिल्कुल ही अलग स्टाइल में। जी हाँ दोस्तों, इसे मैंने बनाया है पनीर स्टाइल में। तो केले से आपको पनीर कैसे बनाना है इस वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ही टेस्टी लगती है और शाही पनीर से बिल्कुल भी कम नहीं लगती है ये रेसिपी। तो कैसे बनाया है इस रेसिपी को, तो इसके लिए सबसे पहले मैंने मार्केट जाके 10 रुपये केले लिए थे, आधा किलो लगभग मेरे पास केले थे। तो इसमें मैंने 5 से 6 केले का इंतजाम किया है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, आपको जितना बनाना है आप हिसाब से आप केले को रख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको केले को अच्छी तरह से धो के साफ करना है और इसके ऊपर के जो छिलके हैं, छिलके को सभी आपको हटा लेने हैं और जितना भी वाइट पोर्शन है अच्छी तरह से दिखना चाहिए, इसके लिए आपको पानी में डाल देना है। उसके बाद अच्छी तरह से कटिंग कर लेंगे। ये देखिए पानी में मैंने डाल दिया है पहले केले को, उसके बाद मैंने अच्छी तरह से कट कर लिए हैं। उसके बाद क्या करना है, एक मिक्सर के पोट लेने हैं और मिक्सर के पोट में अच्छी तरह से आपको डाल देने हैं। ये देखिए मैंने कुछ केले को डाला है और ये है घर की रखी हुई फ्रेश मलाई, अगर नहीं है तो आप डब्बे वाले जो मलाई होते हैं उसे भी ले सकते हैं और उसी से बिना पानी डाले आपको पीस लेना है। ये देखिए सभी पेस्ट को मैंने तैयार कर लिया, केले को अच्छी तरह से पीस के अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ कुछ चीज़ें। तो मैंने डाला है इसमें मैदा, ये देखिए 2 चम्मच मैंने मैदा डाला है। केले को पेस्ट को बहुत ही गाढ़ा करके रखना है आपको, इसीलिए आप अपने हिसाब से मैदा ले सकते हैं। तो मैंने अभी फ़िलहाल 2 चम्मच डाला है और 2 चम्मच डालने के बाद मैं अच्छी तरह से इसे मिक्स करूँगी। ये जितना पेस्ट आपका गाढ़ा रहेगा उतना पनीर आपका अच्छा बनेगा। तो ये देखिए सभी कुछ चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। मैदा बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं मेरे, आप देख सकते हैं। और कभी भी आपने अगर इस तरह की पनीर की रेसिपी नहीं बनाई है तो मेरे चैनल में एक और पत्ता गोभी से पनीर कैसे बनाएं, अगर पत्ता गोभी आपको ऐसे ही नहीं खाने का मन होता है तो आप उसकी रेसिपी भी जाके देख सकते हैं। और ये देखिए मैदा फिर मैंने थोड़ा सा और लिया है, तो लगभग मैंने 3 से 4 चम्मच इस छोटे चम्मच से लिए हैं। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है और पेस्ट को बहुत ही अच्छी तरह से इसमें मिला देना है और पेस्ट को थोड़ा सा गाढ़ा कर लेना है। इसे सॉफ्ट और स्पॉन्जी जैसा कैसे बनाएं, तो अब मैं कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ। तो मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा खाने का सोडा। खाने का सोडा डालेंगे तो पनीर बहुत ही स्पॉन्जी बनेगा और बिल्कुल ही लाइट बनेगा। और अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अब चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। ये बहुत ही शाही तरीके से मैं इसे बनाने वाली हूँ, बहुत ही इसका अच्छा सा टेस्ट आएगा। और ये देखिए मैंने लिए थोड़ा सा तेल और तेल एक बर्तन में मैंने लगा दिया है। उसके बाद जितने भी पेस्ट है पेस्ट सभी इस बर्तन में आपको डालने पड़ेंगे। और उधर मैंने पानी उबलने के लिए भी रख दिया है। पानी में इसे क्या करना है, उसे पानी में नहीं भाप में पकाना है। तो अच्छी तरह से पेस्ट को मैंने सेट कर दिया है। जब तक इधर केले के पेस्ट बनेंगे उधर मैं मसाले को तैयार कर लूँगी। तो पहले मैंने अच्छी तरह से पनीर के पेस्ट को सेट कर दिया है, केले वाले पेस्ट को, और इसे 15 मिनट के लिए अच्छी तरह से आपको भाप में पका लेना है। 15 मिनट काफ़ी रहेंगे, इसे अच्छी तरह से कवर कर दे और इसे छोड़ दे। तब तक चलिए मसाले की तैयारी कर लेते हैं। तो मसाले में मैंने क्या-क्या डाला है जिससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाने वाला है। तो सबसे पहले थोड़ा सा दूध लेना है और उसमें काजू को भिगो देना है। और ये है मेरे पास प्याज और कुछ गरम मसाले, लहसुन और हरी मिर्च और सूखे हुए टमाटर। अब चलिए मिक्सर में, यही मिक्सर का मैं यूज करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं प्याज को डालने वाली हूँ और मेरे पास ताज़े टमाटर नहीं थे तो मैंने सूख के इसे ड्राई करके रख लेती हूँ और इसे मैं हमेशा यूज करती हूँ। आप चाहे तो इसे भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए लगभग 2 टमाटर लेने हैं आपको अगर ताज़े वाले ले रहे हैं। और कुछ गरम मसाले मेरे पास थे, मैंने गरम मसाले को डाल दिया है, तेज़पत्ते को मैंने अलग निकाल दिया है और फिर मैंने लहसुन लिए हैं। और सभी मसाले को अच्छी तरह से आपको क्या करना है, इसे पेस्ट बना लेना है। 1 से 2 मैंने मिर्ची भी डाल दी है ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर आए। और सभी को मैंने अच्छी तरह से पीस लिया है। इधर 15 मिनट हो चुके हैं और 15 मिनट में ये देखिए बहुत ही अच्छी केले की पनीर की रेसिपी तैयार हो चुकी है। एक बार आप चाकू डालकर अच्छी तरह से देख ले, अगर चाकू क्लीन निकलता है तो समझ लीजिए केले की रेसिपी perfect बन चुकी है। अब उसे ठंडे होने के लिए छोड़ दे। उसके बाद आपको डालना है रिफाइंड तेल और उसमें मैंने डाला है टेस्ट बढ़ाने के लिए थोड़ा सा जीरा पाउडर और फिर मैंने डाला है सौंफ का पाउडर। और ये जो जितने भी मसाले थे ना, मसाले सभी को आपको डाल देना है और इसे अच्छी तरह से आपको भून लेना है। बहुत ही अच्छी तरह से भूनना है, जितना भी कच्चापन टेस्ट है सभी ख़त्म हो जाने चाहिए और मसाले में एक अच्छी सी खुशबू आनी चाहिए। और इसे और भी टेस्टी बनाने वाली हूँ मैं, कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाने वाला है। तो सबसे पहले मसाले को 2 से 3 मिनट अच्छी तरह से भूनना है और 2 से 3 मिनट जैसे ही भूनेंगे ऊपर में अच्छी तरह से तेल आपके क्या हो गए दिखने लगेंगे। उसके बाद आपको चलिए मैं कुछ सामान डालने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको डाल देना है तेज़पत्ता और स्वाद अनुसार नमक। पनीर में भी हमारे नमक है तो आपको ये ग्रेवी के लिए ही हिसाब से नमक डालना है। और नमक डालने के बाद अच्छी तरह से फिर से आपको 1 मिनट भून लेना है। नमक डालने के बाद फिर आपको डालने हैं, चलिए कुछ चीज़ें अब मैं दिखाने वाली हूँ। सब मैंने पाउडर रूप में इस्तेमाल किया है जितने भी है। तो सबसे पहले मैंने डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर और वही चम्मच से मैंने डाला है 1.5 चम्मच जीरा पाउडर और उसके बाद मैंने डाला है लाल मिर्च का पाउडर। ये देखिए लाल मिर्च का पाउडर आप अपने तीखापन के अनुसार ले सकते हैं। तो मैंने 1 चम्मच लिए हैं, ज़्यादा तीखे वाले नहीं थे मेरे पास। और 1 चम्मच मैंने लिया है धनिया पाउडर और थोड़े से मैंने डाले हैं काली मिर्च का पाउडर। बस मसाले में यही रहने हैं। अगर मसाले जल रहे हैं तो थोड़ा सा आप पानी डाल सकते हैं और इसे अच्छी तरह से भूनना है। मसाले में एक बहुत ही अच्छी सी महक आने लगेगी। उसके बाद मैं काजू का पेस्ट डालने वाली हूँ। इससे क्या हो जाएगी, सब्जी है बिल्कुल शाही वाली फीलिंग आएगी और सब्जी का जो ग्रेवी बनेगी वो काफ़ी टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए मैंने हल्का सा पानी डाल दिया है और सबसे पहले आपको अच्छी तरह से मसाले को पकाना है। मसाले को पकाना बहुत ही ज़रूरी होता है। कोई भी रेसिपी बनाए सब्जी की, आपको मसाले पकाना बहुत ही ज़रूरी होता है। उसके बाद मैंने इसे टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं डाल रही हूँ इसमें हरी मिर्च और हरी मिर्च डालने के बाद फिर से आपको अच्छी तरह से फिर से भूनना है। मसाले आपको अच्छी तरह से भून के तैयार कर लेना है और मसाले लगभग मेरे तैयार हो चुके हैं। अब चलिए पनीर को देख लेते हैं। तो ये देखिए पनीर हमारा थोड़े से मैंने फ्रिज में से रख दिया था ताकि ये ठंडे हो जाए और अच्छी तरह से सेट हो जाए। फिर एक आपको लेना है चाकू और चाकू से अच्छी तरह से कट्स कर देना। ये देखिए आपको जो साइज़ में चाहिए ना आराम से कट्स कर सकते हैं। तो बस ईजी हो जाएगा इसे काटना। और कभी भी आपने केले की इस तरह की रेसिपी नहीं बनाई होगी। अगर नहीं बनाई है तो अगर केले किसी को पसंद भी नहीं आते हैं तो इस तरह बना के दीजिए, किसी को पता भी नहीं चलेंगे कि ये केले से बने हैं, इतनी ये टेस्टी लगती है। और इसमें मेन है मलाई हमने डाला है ना, उससे इसका फ्लेवर और भी बढ़ जाता है। और जो मैदा डाले हैं उससे इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी होती है, पनीर के जैसे क्यूब बन के तैयार हो जाता है। तो देखिए बहुत ही अच्छे तरह से आराम से आपके निकल जाएंगे। ये देखिए इसे लेकिन मैं डायरेक्ट नहीं डालने वाली हूँ। जैसे पनीर की सब्जी बनाते हैं तो क्या हो जाता है डायरेक्ट डालते हैं, लेकिन इसे डायरेक्ट नहीं डालने क्योंकि ये केले का है, केले का तो फ्लेवर थोड़ा सा आएगा ही। इसे और भी टेस्टीपन बनाने के लिए मैं अभी कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ और इसे कैसे डालने वाली हूँ ये भी तरीका अभी आप देखना बाकी है। और ये देखिए मैं इसे छोटे छोटे पीस में थोड़े कर लेती हूँ ताकि ये मसाले में अच्छी तरह से डिप हो जाए और इसका टेस्ट बढ़ जाए। फिर मैंने लिया था तो थोड़ा सा तेल, तेल नहीं है तो आप बटर भी ले सकते हैं, बटर है तो बटर में बनाए बहुत ही टेस्टी लगती है। बटर और आधा तेल डाल के इसे अच्छी तरह से क्या करना है फ्राई कर लेना है। हल्के फुल्के उलट पुलट के इसे सेक ले। इससे इसका क्या हो जाएगा, जो टेस्ट है टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। अगर कभी नहीं किया है तो ज़रूर करके देखिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। और मैंने बहुत सारी सब्जियों की रेसिपी डाल रखी है, अगर नहीं देखी है तो ज़रूर जाके देखिए। फिर लास्ट में आपको डालना है काजू के पेस्ट। ये देखिए लास्ट में मैंने काजू का पेस्ट डाला है और काजू को पेस्ट डालने के बाद भी थोड़ा सा एक से दो मिनट अच्छी तरह से भूनना पड़ेगा। जो काजू के कच्चापन टेस्ट होता है उसे आपको ख़त्म करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके पास काजू नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, तो थोड़े से फली दाना होते हैं, फली दाने के ऊपर के छिलके आपको हटा लेने हैं और उसे भी आप इस्तेमाल में ला सकते हैं। उससे भी इसकी ग्रेवी काफ़ी टेस्टी बनती है। और सभी चीज़ों को डालने के बाद मैंने डाल दिया थोड़ा सा मेथी का पाउडर। ये देखिए मेथी के पत्ते को मैंने हल्का सा क्रश कर लिया था, फिर मैंने उसे डाल दिया। इससे इसका टेस्ट है ना काफ़ी बढ़ जाता है। और सभी मसाले मेरे अच्छी तरह से पक रहे हैं। अब मैं इसमें पनीर डालने वाली हूँ। ये देखिए जैसे ही आप ये केले वाले पनीर डालेंगे ना, इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा और केले की जो सब्जी है वो काफ़ी टेस्टी बन जाती है। अगर कभी नहीं बनाए हैं तो ज़रूर बना के देखिए। और इसकी ग्रेवी देखिए, ग्रेवी कितनी ही perfect बनी है, आप देख सकते हैं। और इसे एक से दो मिनट इसे अच्छी तरह से कवर करके भी पकाना है। और कवर करके जैसे ही पकाएंगे सब तेल अच्छी तरह से रिलीज़ हो जाएगा और हमारा बहुत ही टेस्टी और यम्मी सा केले की ये रेसिपी तैयार हो जाएगी। फिर आपको डालने हैं धनिया पत्ती और धनिया पत्ती से इसे डाल के सर्व करें चावल के साथ, रोटी के साथ। अब चलिए आगे वाली रेसिपी देख लेते हैं। ये है इंस्टेंट पकोड़े की रेसिपी, जिसे मैंने बनाया है सिर्फ दो आलू से। और इस पकोड़े की रेसिपी की खास बात यह है कि आपके चाय बनते बनते ही ये रेसिपी बन के तैयार हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको आलू को धो के साफ कर लेना है और ऊपर के छिलके हटा देने हैं। अगर आपके पास चिप्सर वाले मशीन है, ये चिप्स बनाने वाले, तो आप उसे आप अच्छी तरह से क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं लेयर। और ये थोड़े पतले पतले बनेंगे। और मैं दोनों तरीका बताने वाली हूँ, थोड़े से मोटे में और आपको बहुत देर टिके रहे, क्रिस्पी रहे लंबे समय तक, जब भी इसे खाए बिल्कुल ही क्रिस्पी सा फ्लेवर आए। ये कैसे बनाया है मैंने, ये भी तरीका आज मैं बताने वाली हूँ। कभी भी आप अगर पकौड़े की रेसिपी बनाते हैं और बिल्कुल सॉफ्ट बनती है और वो टेस्ट नहीं आ पाता है, तो ये तरीके को ज़रूर देखिए, बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आएगी। अगर चिप्स बनाने वाले मशीन नहीं है तो आप कच्चे आलू को चाकू से भी काट सकते हैं। और इसे दो से तीन पानी को धोना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि इसमें जितना भी कालापन टेस्ट है, कालापन बिल्कुल भी ना पड़े। और सभी आलूओं को धो के आपको थोड़े से क्या करना है, प्लेट में रख देने, ताकि अच्छी तरह से एक्स्ट्रा जो पानी है सब ढल जाए। उसके बाद आपको लेना है बेसन। ये देखिए मैंने दो करची समझिए बेसन लिए हैं। और पकोड़े को क्रिस्पी बनाने के लिए आधा चम्मच, वही चम्मच से मैंने चावल का आटा डाला है। ये देखिए इससे क्या हो जाएंगे, लंबे समय तक आपके जो पकोड़े हैं वो क्रिस्पी बने रहेंगे। अगर आपको नाप में दिक्कत हो रही है तो एक आलू के जो स्लाइस है ना, ये देखिए छोटे वाले आलू, बस एक चम्मच आपको बेसन लेना है। इस तरह से आप नाप सकते हैं दोनों को मिक्स करके। सबसे पहले इसे आप बैटर को अच्छी तरह से मिक्स कर ले और इसे आप मेज़रमेंट कर सकते हैं। देखिए पहले मिक्स कर लेना है, उसके बाद ये चम्मच से नाप के आप ले सकते हैं। उसके बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक। और इसे टेस्टीपन बढ़ाने के लिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टपन बनाने के लिए, टेस्टफुल रहे, इसके लिए मैं डाली हूँ इसमें लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर।
और लाल मिर्च का पाउडर। इससे क्या हो जाएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। कई बार क्या हो जाता है, लहसुन के पेस्ट हम लोग बिल्कुल भी नहीं डालते हैं, लेकिन डाल के बनाइए बहुत ही टेस्टी लगती है। और थोड़े थोड़े मैंने सारे मसाले डाल दिए हैं और थोड़ा सा मैंने डाला है अजवाइन और धनिया पत्ती और हरी मिर्च। और आपको बेटर क्या करना है, ना ज़्यादा गाढ़ा करना है ना ज़्यादा पतला करना है, बस एक बात का आपको ध्यान रखना है। पतले करेंगे तो आलू में अच्छी तरह से नहीं ठहर पाएंगे और ज़्यादा गाढ़ा करेंगे तो आलू अंदर तक नहीं पक पाएंगे और थोड़े से हार्ड भी बनते हैं। इसीलिए जो भी आप पकौड़े वगैरह कुछ भी बनाते हैं ना तो बेटर इसका बहुत ही अच्छा से तैयार करें। इसे और भी क्रिस्पी बनाने का मैं चीज़ एक और भी डालने वाली हूँ, जो अक्सर आप लोग बनाते हैं पकौड़े लेकिन वो चीज़ गलती से भी नहीं डालते हैं। तो आज मैं वो भी चीज़ डाल के बताने वाली हूँ कि कैसे दुकान वाले घंटों घंटों देर भी हो जाते हैं तो भी उसके पकौड़े क्रिस्पी कैसे रहते हैं और कोई कोई दुकान के बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो ये है गर्म तेल और गर्म तेल को क्या करना है, गर्म तेल मैंने होने के लिए रखा था, उससे पहले आपको डाल देना है। ये देखिए थोड़ा सा मैंने डाला है खाने का सोडा ताकि ये थोड़े फूले फूले बने। और ये जो गर्म तेल है, गर्म तेल को भी मैंने थोड़ा सा डाल दिया है, लगभग 2 से 3 चम्मच आपको डालना है। इससे क्या हो जाएंगे, जब भी कोई पकौड़े वगैरह की रेसिपी बनाएंगे ना क्रिस्पी भजिया वगैरह की, तो बहुत ही क्रिस्पी बनती है। अगर कभी आपने नहीं ट्राई किया है तो ज़रूर ट्राई करके देखिए। और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर आपको लेने हैं आलू। आलू को अच्छी तरह से सूखे हुए होने चाहिए और पानी नहीं होना चाहिए और इसे अलट पलट के आपको कोटिंग कर लेनी है। ये देखिए कोटिंग कितनी अच्छी तरह से हो चुकी है, आप देख सकते हैं। और गैस की फ्लेम मेरे उधर उधर हाई है, अच्छी तरह से मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। उसके बाद मीडियम करके आपको क्या करना है, एक एक टुकड़े लेने हैं आलू को और आराम से इसे डाल देना है। ये देखिए बहुत ही ईजी तरीका है। और अगर एक भी अगर आलू के नहीं आप फूल रहे हैं तो क्या करना है वो भी तरीका मैं बताने वाली हूँ। देखिए जैसे धीरे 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 डालेंगे ना थोड़े आलू भारी होते हैं और जैसे जैसे ये अच्छी तरह से फूल के तैयार होने लगेंगे तो ये ऊपर खुद ब खुद तैरने लगेंगे। बस यही आपसे पता चल जाएगा कि आलू की जितनी भी पकौड़ी है अच्छी तरह से फूल जाएगी। और ये देखिए 2 से 3 अच्छी तरह से फूल के ऊपर तैरने लगी है और जो नहीं तैर रहे इसे अच्छी तरह से करची से पलट दे। तो ये देखिए बहुत ही शॉर्टकट तरीके में, और चाय जिधर बन रही है तो आप इधर आराम से इसे शाम के समय आप ये रेसिपी को तैयार कर सकते हैं और इसे उलट पुलट के अच्छी तरह से सेक सकते हैं। बहुत ही शॉर्टकट तरीका है। और आलू की रेसिपी किसे नहीं पसंद है दोस्तों। आलू के पकौड़े अगर अक्सर बाज़ार में भी लाएँ तो 40-50 रुपये के आप लाएंगे तभी ये अच्छी तरह से होता है। तो आप ये काम आप घर में कर सकते हैं। चाय इधर बना दीजिए और आराम से आलू को कटवस करके रखिए या फिर बैटर बना के रखिए और तुरंत इसे आप गर्मा गर्म तेल में सर्व करके तैयार कर सकते हैं। तो I hope ये चारों रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आई है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। और मैंने बहुत सारी अगर लॉन्ग रेसिपी आपको बनाने में दिक्कत हो रही है तो आप शॉर्ट रेसिपी भी देख सकते हैं। मैंने एक मिनट में भी कुछ रेसिपी को डाल रखा है, अगर नहीं देखा है तो ज़रूर जाइए और जाकर देखिए। और, और हाँ दोस्तों, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए, जिसने मेरे आम के अचार की रेसिपी देखी है और जिसने मेरे सब्सक्राइब किया है। और जो भी क्वेश्चन है, आपको कोई भी दिक्कत हो रही है आम के अचार बनाने में या कोई भी रेसिपी बनाने में, तो आराम से आप मेरे पास सवाल पूछ सकते हैं, मैं सभी का जवाब ज़रूर दूंगी। तब तक के लिए बाय।